दोस्तो एक बार फिर से आपका स्वागत है परजापती नीज में दोस्तो आज किस वीडियो में आपको दिखाएंगे दुनिया का सबसे महगा तरल पदार्थ जिसकी कीमत लाखो करोडों में है और इन तरल पदार्थों का वज़े आपको हैरान कर सकती है महगे पदार्थ जैसे की बिच्छो का जहर, सांप का जहर, पारा, मतलब की मरकरी इन सब पदार्थ का विदेशी बजार में करोडों रुपए है अगर आपसे महगे चीजों के बारे में पूछा जाए तो आपका दिमाग, बड़ी गाडिया, नेजी बिमान, हीरे जेवरात आदी के बारे में सूचने लगेगा लेकिन अगर आपसे कहें कि हीरे जेवरात के अलावा कुछ ऐसे द्रवी पदार्थ भी हैं जो बहुत कीमती हैं तो आप क्या कहोगे, जाहिर है इसका जवाब हर किसी के पास नहीं होगा आज किस वीडियो में हम आपको ऐसे द्रवी पदार्थ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके कीमत लाखो करोडों में है तो चलिए आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए इस वीडियो को सुरू करते हैं लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है वीडियो के नीचे एक रेट कलर का सस्क्राइब बटन दिख रहा होगा उस पे क्लिक करके सस्क्राइब कर लें और साइट में बेल का आइकॉन दिख रहा होगा उस पे भी क्लिक कर लें और दोस्तों वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाएं और वीडियो को सेर भी कर दें 1. बिच्छू आपको बता दें बिच्छू का जहर मनुस के लिए बड़ा लाबगारी माना जाता है वैग्यानिकों का मानना है कि इस जहर का इस्तमाल घुटनों के दर्स से लेकर कैंसर तक की दवाईया बनाने के लिए होता है आपको बता दें बिच्छू अपने जहर का इस्तमाल कभी भी सिकार करने के लिए नहीं करतें बलकि खुद को सिकार होने से बचाने के लिए करते हैं साथे साथ आपको बता दें बिच्छू का जहर आतो और गठिया जैसे बिमारियों के उक्चार के लिए होता है वहीं इसका गलत इस्तमाल जानलेवा होता है और आपको बता दें बिच्छो के जहर के कीमत विदेशी बजार में 90 करोड रुपए प्रति लीटर है जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना 90 करोड रुपए प्रति लीटर दोस्तों अगर आपको करोड रुपए कमाने हैं तो जहर का धंदा करना काफी अच्छा हो सकता है पर यह असान नहीं है क्योंकि इसके लिए एक खास नीले बिच्छो की जरूरत होती है और दोस्तों इसके जहर का अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं यह अपने जहर से एक हाथी को भी मार सकता है इसके इतने खतरनाक होने के बावजूद इसके जहर में ओहानीन नामक प्रोटीन पाये जाता है जो दुनिया का सबसे बहतरीन पेनकिलर माना जाता है जिसका कोई साइट फेक्ट नहीं है इसका सही इस्तमाल मानों के लिए लापकारी होता है अगर इसकी कीमत की बात करें तो इसकी कीमत बिदेशी बजार में 34 लाख रुपए प्रती लेटर है और आपको बता दे कोबरा के जहर को डायलूट कर पाउडर तयार किया जाता है जिसे पानी में डाल कर नसा तयार होता है आधा लेटर कोबरे के जहर से लगभग 5000 गिलास नसा तयार किया जा सकता है इस नसे की गिलास को महेंगे दाम पर पब और बार पहुचाने वालों को परोसा जाता है और आपको बता दे अमीर युवा इस नसे को पसंद करते हैं दोस्तों आपको बता दे ये आम केकड़ों से बहुत अलग केकड़े होते हैं इन केकड़ों का खोन दुनिया के सबसे महेंगे द्रब में सामिल है या केकड़े मेकसिको और अमिर्का में पाई जाते हैं इसे हानसू इसलिए कहते हैं क्योंकि ए एकडम घोड़े के नाल की तरह होता है दोस्तों आपको बता दें या जीव इस धर्ती पर 44 साल से मौझूद है लेकिन फिर भी इनमें कोई बदलाव नहीं आया है जिसका कारण है इनके नीले रंग का खोन जो किसी भी बैक्टिरिया के चारों तरफ एक चक्रविव बना कर उसे बढ़ने से रोकता है जिसका इस्तमाल कई दवाईयों में होता है इसके एक लीटर खोन का कीमत बिदेसी बजार में 14 लाक रुपए होती है इन केकडों के खोन के मांग के चलते कई परजाती का जीवन अब खत्रे में आ चुका है आपको बता दे इन केकडों को अलग-अलग जगे से पकड़ा जाता है उनकी अच्छे से धुलाई और सफाई की जाती है और फिर इन्हें लाइब में ले जाया जाता है केकडों को जिन्दा ही स्टेंड पर फिट करके उनके मुग के पास नर्स में सिरिंज लगाकर नीचे बाटल रख दी जाती है देरे देरे बाटल में खुन एकटा हो जाता है और उसी खुन को विदेसी बजार में बेच दिया जाता है अब नमबर चार पर है चैनल नमबर फाइफ दोस्तों आपको बता दें चैनल नमबर 5 एक बहुत महंगा परफ्यूम है जो दुनिया के सबसे महंगे द्रब्यों में सामिल है इस तरल पदार्थ के गिंती दुनिया के सबसे महंगे इतर में होती है इसका निर्मान कोको चैनल नाम की एक मॉडल ने 19 सताबदी में करवाया था इसलिए इसका नाम भी मिश चैनल के नाम पर रख दिया गया पांच महने की पांचवी तारिक को इस इतर का जनमदीन है जिस कारण से नमबर 5 भी कहते हैं दोस्तो आपको बता दें इस महंगे द्रव इतर की विदेसी बजार में कीमत 8 लाग रुपए प्रति लीटर है जी हाँ दोस्तो आपने बिल्कुल सही सुना 8 लाग रुपए प्रति लीटर है नमबर 5 पांच पारा मतलब की मरकरी पारा एक मातर मेटल है जो लिक्विड इस्टेट में रहता है वे गर्मी को काफी सैंसिटिव है इसलिए छोटा से छोटा तापमान में भी चेंज हो जाता है और आपको बता दें पारा कांच के थर्मामेटर में रखा जाता है वह ग्लास को चिपकाता नहीं है और चमकीला होने के कारण वह तुरंट दिख जाता है थर्मामीटर को जटका देने के बाद वह तुरंट नीचे आ जाता है उसके कारण हम कई रीडिंग को ले सकते हैं और दोस्तों आपको बता दें पारा मतलब मरकरी की विदेशी बजार में लाखो रुपे की कीमत है इन सब में से आपको कौन सा द्रब्य सबसे अच्छा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरू बताएं और इस वीडियो को एक लाइक कर दें जिसे हमारा मोटिवेशन बड़े और आपके लिए ऐसी ही वीडियो बना कर लाते रहें वीडियो को सेर भी कर दें ताकि सभी लोगों तक ए वीडियो पहुँच जाए मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नहीं जानकारी के साथ तब तक जै हिंज जै भारत दोस्तो आपके स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही हैं देखने के लिए स्क्रीन पे क्लिक करें दोनों वीडियो काफी अच्छी हैं